हे गाइस, कैसे आप लोग? मैं हूं शुभम और आप देख रहे हैं Fantasy Xpress का यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जहां पर CPL का थर्ड मैच खेला जाएगा, तीसरा मुकाबला जो कि खेला जाएगा Jamaica tallawahs versus St Lucia Zouks के बीच में। तो इस मैच को हम यहाँ पर कवर करने वाले हैं, देखेंगे दोनों टीमों का क्या कुछ स्क्वाड है, क्या प्लेइंग इलेवन बन सकती है, लास्ट सीजन के क्या कुछ रिकॉर्ड्स थे प्लेयर्स के, और इसके अलावा कौन से प्लेयर्स हैं जो आपके लिए ज़्यादा वैल्यूबल रहेंगे। थोड़े बहुत यहाँ पर आपको चेंजेस करने पड़ेंगे क्रेडिट मेंटेन करने के लिए, वो भी मैं आपको बता दूंगा कैसे आप मल्टीपल टीम्स क्रिएट कर सकते हैं, because इस मैच में Grand league विन करने का काफ़ी अच्छा स्कोप हो सकता है। सो वो हम सब देख लेंगे। सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पर हम जमाइका तलावाज की। तो तलावाज की तरफ से जो ओपनिंग पेयर रहेगा इस मैच में वो Glen Phillips और चैडविक वॉल्टन का रहेगा। लास्ट सीजन भी इनका परफॉर्मेंस ठीक ठाक था टीम के लिए, थोड़ा सा बेटर यहाँ पर Glen Phillips टीम के लिए खेले थे। कई मैचेस में फिफ्टी सिक्सटी जैसे इनके रन्स आए थे, तो मेरे हिसाब से तो काफ़ी अच्छा Glen Phillips का लास्ट सीजन रहा था। और एज ए विकेट कीपर खेलेंगे तो फिर आपको यहाँ पर पॉइंट्स काफ़ी एक्स्ट्रा दिला सकते हैं। हालांकि वॉल्टन इनके रेगुलर विकेट कीपर इस टीम के, तो वॉल्टन को ही विकेट कीपरिंग करनी चाहिए। परफॉर्मेंस देखिए वॉल्टन के तो लगभग देखें तो लगभग थर्टी परसेंट मैचेस में ही चलते हैं और लगभग सेवेंटी परसेंट मैच इनके फ्लॉप जाते हैं। काफ़ी तेज़ खेलते हैं और शुरुआत में इनका विकेट गिरने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। रॉबिन पॉवेल की बात करें तो पिछले सीजन चार मैच इनके जो थे उसमें एक बड़ा स्कोर चवालीस का इनका आया था, बाकी तीन मैचेस में परफॉर्मेंस अच्छा नहीं था। एवरेज इनका जो बैटिंग में वो काफ़ी अच्छा है, पच्चीस का इनका बैटिंग एवरेज है और स्ट्राइक रेट इनका एक सौ पैंतीस के आसपास का। ठीक ठाक प्लेयर हैं, आप इनको टीम में पिक कर सकते हैं, बड़ी इनिंग खेल सकते हैं। ये तीन ऑप्शन यहाँ पर जमाइका तलावाज से टॉप ऑर्डर में रहेंगे। इसके बाद यहाँ पर ऑप्शन है इनके पास जर्मिन ब्लैकवुड और आसिफ अली का। जर्मिन ब्लैकबोर्ड की वजह से मुझे चांस ज़्यादा खेलने के लग नहीं रहे, because big format के ये प्लेयर हैं और इस फॉर्मेट में फिट नहीं बैठते हैं। अगर आप इनके एवरेज देखें तो तेरह का इनका बैटिंग एवरेज निकल के आता है टी ट्वेंटी फॉर्मेट में। स्ट्राइक रेट भी अस्सी का है, बहुत कम स्ट्राइक रेट और बहुत कम एवरेज है, इसलिए मैं इनको लेना भी प्रेफर नहीं करता। हो सकता है टीम इनको सिलेक्ट भी ना करे। आसिफ अली एक बेटर पिक हो सकते हैं जर्मिन ब्लैकबोर्ड से, because Asif Ali इस फॉर्मेट के लिए थोड़े से ठीक बैठते हैं। डेढ़ सौ का स्ट्राइक रेट और बाईस का बैटिंग एवरेज है। सो यहाँ पर अगर आसिफ अली खेलते हैं तो आप इनको पिक कर सकते हैं। नंबर चार पाँच पे एक्सपेक्टेड रहेंगे। रसल कहीं भी प्रमोट हो सकते हैं, मैं आपको बता दूं आमतौर पे नंबर पाँच के आसपास छः के आसपास ये बैटिंग करने आते हैं, बट अगर तेरह चौदह ओवर कंप्लीट हो गए तो उसके बाद विकेट गिरना तय, विकेट गिर गया तो फिर Andre Russell का आना तय है। पहले भी आ सकते हैं, बारह तेरह ओवर के आसपास Andre Russell आ ही जाएंगे बैटिंग करने। ठीक है, बहुत बढ़िया प्लेयर हैं, सबके कैप्टन रहेंगे, वाइस कैप्टन तो हम देख लेंगे आगे, बट कैप्टन तो लगभग डिफॉल्ट सबका यही रहने वाले हैं। लास्ट सीजन ज़्यादा मैचेस नहीं खेले इंजरी की वजह से, बीच में इन्होंने मैचेस छोड़ दिए थे। हालांकि इनकी बॉलिंग और बैटिंग दोनों ही काफ़ी कमाल की रही थी। कार्लोस ब्रैथवेट की बात करें तो यहाँ पर कार्लोस ब्रैथवेट जो है, सॉरी यहाँ पर कैप्टन Andre Russell है, यहाँ पर मैंने कैप्टन को लिख दिया है धोखे से। यहाँ पर कार्लोस ब्रैथवेट की हम बात करें तो इनका परफॉर्मेंस बैटिंग से लास्ट सीजन इतना अच्छा नहीं था।
दस में से लगभग एक मैच में बड़ा परफॉर्मेंस इनका चौंसठ रन का आया था। हालांकि डेथ में बॉलिंग करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे। डेथ में लास्ट सीजन इन्होंने काफ़ी मैचेस में बॉलिंग कर रखी है और विकेट भी टीम को निकाल के इन्होंने दे रखे हैं। इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं तो आप इनको टीम में ज़रूर पिक करिएगा। इसके बाद रमा लेविस है, जिनका लास्ट सीजन एवरेज ही गया था। पिछले जो इन्होंने पाँच मैच टीम के लिए खेले थे, चार बार बैटिंग आई थी और दो बार ठीक ठाक परफॉर्मेंस सत्ताईस और सैंतीस का रहा था। आमतौर पर नंबर पाँच के आसपास रमाल खेलते हैं, बट इनके पास पहले ही कुछ अच्छे प्लेयर हैं जिसके चलते रमाल का जो बैटिंग ऑर्डर है वो डाउन जा सकता है। बॉलिंग भी ये कर लेते हैं, बट उतने कोई खास परफॉर्मेंस लास्ट सीजन का नहीं था। जो इन्होंने पाँच छः मैचेस खेल रखे थे उसमें चार विकेट टीम को निकाल के दिए थे। अगर हम इनका बैटिंग एवरेज देखें तो वो पंद्रह का निकल के आता है, स्ट्राइक रेट एक सौ अड़तीस का है, पाँच विकेट सात मैच में भी निकाले हैं। फीडल एडवर्ड्स की बात करें तो सत्ताईस विकेट इकतीस मैच में निकाले हैं, ठीक ठाक प्लेयर हैं, चाहो तो इनको भी अपनी टीम में कंसीडर कर सकते हो। ओशन थॉमस आपको टीम में पिक करने बाय डिफॉल्ट प्लेयर है। पिछले इनके आप CPL के कुछ मैचेस देख लीजिए, छः मैचेस खेल रखे हैं, छः में से फिफ्टी परसेंट मैचेस में इनको विकेट नहीं मिली और बट जब इनको विकेट मिली है वो दो, तीन और चार, यानी कि बंचेस में विकेट निकालते हैं ओशन थॉमस। कोई कोई दिन इनका खराब रहता है। फिफ्टी परसेंट मैचेस में आपको बोल रहा हूँ, पिछले छः मैच में से पचास परसेंट मैचेस में विकेट ही नहीं है और पचास परसेंट मैचेस में दो, तीन, चार ये इनके विकेट्स हैं, यानी कि Grand league के लिए परफेक्ट पिक है और Small League की टीम में रख लेना, बिकॉज अगर ये विकेटलेस रहे तो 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 ठीक, तो, तो चलो ठीक है कोई बात नहीं, बट अगर इन्होंने कहीं तीन चार विकेट निकाले तो पूरा गेम चेंज कर देंगे। ओशन थॉमस काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे Grand league के लिए भी और Small League की टीम में भी है। इसके बाद संदीप लामिछाने हैं, नेपाल के काफ़ी अच्छे स्पिन बॉलर हैं। परफॉर्मेंस इनका हम देखें तो लगभग हर एक मैच में एक विकेट तो निकाल ही लेते हैं, कभी कभी दो तीन विकेट भी निकालते हैं। लास्ट सीजन के परफॉर्मेंसेज आप देख सकते हो, जिन्होंने लास्ट सीजन टीम के लिए छः मैचेस खेले थे उसमें परफॉर्मेंस दो, एक, एक, तीन ये इनका परफॉर्मेंस रहा था और वर्ल्ड क्लास बॉलर है, इनको आपको टीम में पिक करना ही है। सो ये हो गई बात जमाइका tallawahs की। अब इसके बाद हम बात करते हैं St Lucia Zouks की। सो जोक्स का स्क्वाड आप यहाँ पे देख सकते हो, कैप्टनसी करेंगे darren sammy और इस मैच में शायद बॉलिंग भी कर दें, और हालांकि इन पे ज़्यादा मुझे भरोसा रहता नहीं है, बहुत नीचे बैटिंग करने आते हैं, बॉलिंग में कभी एक ओवर डालेंगे कभी डालते ही नहीं है, तो बहुत ज़्यादा अनप्रेडिक्टेबल प्लेयर हैं। हालांकि क्रेडिट का इशू रहेगा जिसके चलते आप इनके अलावा और कुछ ले भी नहीं पाओगे, तो वो एक अलग मैटर है। यहाँ पर इनकी प्लेइंग इलेवन की हम बात करें तो आंद्रे फ्लेचर टीम के लिए ओपन करेंगे Raheem Cornwall के साथ। लास्ट सीजन भी इन्होंने ओपन किया था। दो हज़ार उन्नीस के रिकॉर्ड आप यहाँ पे देख लीजिए, जो इनके रिसेंट ओल्डेस्ट रिकॉर्ड है, जो ये रिकॉर्ड आपको दिख रहा है आठ, ये इनका रिसेंट रिकॉर्ड है, यानी कि दो हज़ार उन्नीस का जो इन्होंने लास्ट मैच खेला था वो, उसके पहले अगर आप जाएंगे और ओल्ड की तरफ तो ये आपको रिकॉर्ड दिखेंगे। CPL 2019 के रिकॉर्ड है, रीसेंट टू ओल्डेस्ट, यानी कि सबसे जो नया इनका रिकॉर्ड है, रीसेंट रिकॉर्ड है वो ये है, और सबसे ओल्डेस्ट रिकॉर्ड है वो इस इस तरीके से यहाँ पे जाएगा, ठीक है। तो अगर आप फ्लेचर का रिकॉर्ड देखें तो इतना कोई खास इनका रिकॉर्ड नहीं रहा है, परफॉर्मेंस लगभग एवरेज था लास्ट सीजन। Raheem Cornwall ने हालांकि कुछ बड़ी इनिंग्स खेली थी, हालांकि इनका भी फिफ्टी परसेंट मैचेस फ्लॉप गए थे, ये देख सकते हो, या तो ये दस बारह के आसपास ही आउट हो जाते हैं या फिर सीधा इक्यावन, पचहत्तर, छत्तीस, तैंतीस, ये इनके परफॉर्मेंस है। तो हिट और मिस टाइप प्लेयर हैं, बट फिफ्टी परसेंट मैचेस में आउटपुट देते हैं। बॉलिंग में कुछ खास परफॉर्मेंस इनका नहीं था लास्ट सीजन, पांच मैच में सिर्फ एक विकेट निकाला था, हालांकि दो से तीन ओवर ये करते हैं टी ट्वेंटी फॉर्मेट में, कभी कभी करते भी नहीं है, ठीक है, ये चीज़ भी आपको ध्यान में रखनी पड़ेगी। बट मेरे हिसाब से मस्ट have option रहेंगे बिकॉज टीम के लिए ओपन कर रहे हैं, कुछ भी कर सकते हैं।
और अगर बॉलिंग मिल गई दो तीन ओवर तो अगर एक विकेट मिल गया तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएंगे, इनको आपको नहीं छोड़ना है। एल ब्रोशर और केमाली मेलियस में से कोई एक खेलेगा। अभी एस टी लूसिया की जो लीग चल रही थी उसमें मेलियस का परफॉर्मेंस ठीक ठाक था, हालांकि कोई बहुत अच्छा परफॉर्मेंस तो नहीं था because consistent नहीं थे, बट एक दो मैचेस में काफ़ी बड़े स्कोर इन्होंने करे थे, तो आप इनको उस लेवल पर देखें तो इनको अगर टीम सेलेक्ट करती है ब्रोशर और मेलियस में से किसी को तो आप उनको ट्राई कर सकते हैं। ब्रोशर का बैटिंग एवरेज हालांकि टी ट्वेंटी में ज़्यादा बेटर है, तैंतीस के आसपास का, और मेलियस की बात करें तो इनको इतना अनुभव नहीं है, छोटी मोटी जो उन्होंने लीग खेली उसमें परफॉर्मेंस ठीक ठाक है, कोई बहुत इंपॉर्टेंट इतना खास नहीं है। इसके बाद नजीबुल्लाह ज़ादरान की बारी आती है, बैटिंग एवरेज सत्ताईस का है, एक सौ इकतालीस का स्ट्राइक रेट है, परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा है और काफ़ी अच्छे से ये बैटिंग करते हैं और ज़्यादातर इनके जो शॉट्स होते हैं वो चौके चक्कों में होते हैं, सो ज़्यादा रन वन वगैरह नहीं लेते हैं, तो उस चीज़ को आप देख लीजिएगा। रिस्क भी उससे बढ़ जाता है because caught out होने का चांस बढ़ जाता है because हिटिंग के पर्पज़ से ये खेलते हैं। Mohammad Nabi की बात करें तो आमतौर पर नंबर पाँच के आसपास ये बैटिंग करने आते हैं, खुद को प्रमोट भी कर सकते हैं। इनका जो बैटिंग एवरेज है वो इक्कीस के आसपास का है, दो सौ पचपन विकेट एक सौ सत्ताईस मैचेस में है, ऑल टी ट्वेंटी इसमें काउंट है। और अगर हम आईपीएल का सिर्फ देखें तो ग्यारह विकेट है तेरह मैचेस में, जो कि अच्छा रिकॉर्ड नहीं है, एवरेज रिकॉर्ड आप इसको बोल सकते हैं आईपीएल के लिहाज से। हालांकि आईपीएल में प्लेयर भी काफ़ी बड़े बड़े होते हैं, बट अगर आप सारे टी ट्वेंटी देखें तो एक सौ सत्ताईस मैच में दो सौ पचपन काफ़ी ज़्यादा इनको एक्सपीरियंस भी है और काफ़ी विकेट्स भी ले रखे हैं, बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे, मेरे वाइस कैप्टन हो सकते हैं। इसके अलावा केविन हॉज और रोस्टन चेस में से कोई एक खेल सकता है। जैसे कि मैंने अभी आपको बताया था जर्मिन ब्लैकवुड के बारे में कि बड़े फॉर्मेट के प्लेयर हैं, आमतौर पर टेस्ट क्रिकेट में ही परफॉर्म करते हैं, टिक्के खेलने वाले प्लेयर हैं, स्ट्राइक रेट इतना कोई खास नहीं रहता है, सो उस टाइप के वो प्लेयर हैं तो इस फॉर्मेट में फिट नहीं बैठते। सेम टू सेम इनके साथ भी ऐसा है, इन्होंने भी पाँच मैचेस खेल रखे टी ट्वेंटी में, एवरेज इनका हालांकि बैटिंग में ज़्यादा बेटर है अड़तीस का, अगर खेलेंगे तो फिर इनको टॉप ऑर्डर में प्रमोट किया जाएगा, नंबर तीन चार के आसपास बैटिंग करते हुए आपको दिख सकते हैं। रोस्टन चेस अगर खेलते हैं तो एज अ हिटर इनको टीम ला सकती है। और पाँच मैचेस में हालांकि इनको कोई विकेट वगैरह नहीं मिली है, बॉलिंग भी इतनी कोई खास परफॉर्मेंस टी ट्वेंटी में नहीं रहा। इसके बाद बात करते हैं darren sammy का, जो टीम के कैप्टन हैं, खुद को प्रमोट भी कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल प्लेयर हैं, आप इनके बारे में कुछ नहीं बोल सकते कि ये बॉलिंग करेंगे नहीं करेंगे, बैटिंग में कहाँ आएंगे कहाँ नहीं आएंगे, तो वो इनके साथ हमेशा डाउट रहता है। सैमी का परफॉर्मेंस अगर हम देखें लास्ट CPL का तो ये कुछ मैचेस का परफॉर्मेंस है, लगभग इनके स्कोर जो है वो पंद्रह के आसपास रहते हैं बैटिंग में, और इसके अलावा एक बड़ा स्कोर लास्ट सीजन तीस का था, उसके अलावा आप देख लो सारे स्कोर जो है वो अठारह सोलह पाँच छः यही यही है। Scott Kuggeleijn की बात करें तो बैटिंग एवरेज सोलह का है और नौ मैच में तेरह विकेट निकाले, बहुत अच्छे प्लेयर हैं, चाहो तो अपने बॉलिंग सेक्शन में इनको पिक कर सकते हो because hit कर लेते हैं बॉल को, और अगर विकेट गिरते हैं ज़्यादा तो स्कॉट की थोड़ी बहुत बैटिंग भी आ जाती है, तो दस बारह रन पंद्रह रन अगर बना देते हैं तो अच्छे ऑप्शन आपके लिए हो सकते हैं। और फिर यहाँ पर बॉलिंग तो काफ़ी अच्छी करते हैं, अच्छे फास्ट बॉलर हैं। Kesric willliams की बात करें तो लास्ट सीजन इनका कोई खास नहीं गया, अगर देखें तो कुछ मैचेस में ये विकेटलेस भी रहे हैं और कुछ मैचेस में तीन तीन विकेट भी निकाले, यानी कि या तो फ्लॉप या तो हिट, ये इनका परफॉर्मेंस रहता है। और कई बार एक एक विकेट भी निकाले हैं। तो टोटल नौ मैच का परफॉर्मेंस आपको दिखा देता हूँ। नौ मैच में से तीन मैच टोटल फ्लॉप, तीन मैच टोटल हिट और तीन मैच में एवरेज। ये है Kesric willliams का रिकॉर्ड, ठीक है, ये इनका परफॉर्मेंस है। सो आप इनसे इतना एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ए, एक दो विकेट शायद ये निकाल दें, ये इनसे एक्सपेक्टेड है। हालांकि क्रेडिट इनके इतने हाई हैं कि शायद इनको कोई टीम में पिक कर पाएगा। ये आप अभी देख लेंगे जब हम Dream11 की टीम बनाएंगे। ओबेद मकॉय फास्ट बॉलर, बहुत अच्छे बॉलर, बीस विकेट निकाले हैं सत्रह मैचेस में टी ट्वेंटी फॉर्मेट में। टीम में चाहो तो पिक कर सकते हो, कम क्रेडिट में अच्छे ऑप्शन है पिक करने के लिए। Kesric willliams के तो क्रेडिट काफ़ी ज़्यादा हाई है, बट ओबेद मकॉय क्रेडिट थोड़े से कम है। सेम जहीर खान के साथ भी ऐसा है। जहीर खान जो कि अफगान बॉलर, चाइना मैन बॉलर हैं, इन्होंने 59 विकेट्स निकाले हैं 48 मैचेस में। ऑन एन एवरेज एक दो विकेट टीम के लिए निकालते हैं, मोस्ट प्रोबेबली एक विकेट। और परफॉर्मेंस देखिए लास्ट सीजन का, तो जो इन्होंने मैचेस खेले हैं उसमें मैक्सिमम इनके एक विकेट ही हैं। पिछले छः मैच में चार मैच में एक विकेट है, एक में विकेटलेस रहे, एक में तीन विकेट निकाले हैं। सो एवरेज प्लेयर है, इनको टीम में पिक कर सकते हो। स्पिनर्स को थोड़ी सी एडवांटेज यहाँ पे मेरे को दिख रही, शायद कैचेज वैचेज मिल जाए तो इनको आप टीम में पिक कर सकते हो। इसके अलावा ऑप्शन स्कॉट की भी काफ़ी अच्छी है, इंटरनेशनल लेवल के प्लेयर हैं, बड़ी टीम के लिए खेले हैं, तो फिर इनको भी आप प्रेफर कर सकते हो। थोड़े बहुत चेंजेस अपने हिसाब से देख लेना। तो ये हो गई बात दोनों ही टीमों की, एक आपको ओवरव्यू मिल गया होगा, मैंने आपको सब कुछ लगभग बता दिया है, किस प्लेयर की कितनी इंपॉर्टेंस है वो भी आप समझ गए होंगे। अब हम बात करते हैं Dream11 की टीम की, बट सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आप सबसे पहले हमारा Telegram Channel ज्वाइन कर लीजिए, बिकॉज लास्ट अपडेट आपको वहीं पर मिलेगी। टीम कभी कॉपी नहीं करना, हो सकता है मेरा दिन खराब हो, आप स्टेट्स के हिसाब से अपनी टीम को थोड़ा बहुत अल्टर कर लेना। मेरी टीम हमेशा सही नहीं रहेगी, मैं कुछ अलग सोचता हूँ, आप कुछ अलग सोचते हो, तो थोड़ा बहुत अपने चेंजेस ज़रूर टीम में करिएगा। मैं सिर्फ एक डेमो टीम आपको प्रोवाइड करता हूँ, तो उससे आपको खेलना है नहीं खेलना वो आपको डिसीजन लेना है, कुछ एक दो चेंजेस अपने हिसाब से कर लिया करें। सो गाइज ये हमारा Telegram Channel है जिसको आपको ज्वाइन करना है, Dream11playing11Official, ठीक है, नाम है Dream11playing11। और सर्च कैसे करना है, टेलीग्राम पे आपको ये यूज़र नेम डालना है, ठीक है, सेम टू सेम ये यूज़र नेम डालोगे तो आपको हमारा चैनल मिल जाएगा, जिस पे around and around one lakh thirty eight thousand subscriber है। और नीचे मैं लिंक भी प्रोवाइड कर दूंगा, आप लिंक के थ्रू भी जा सकते हैं, सीधा हमारा चैनल खुल जाएगा, उसको ज्वाइन कर लेना। और यहीं पर आपको फाइनल अपडेट्स वगैरह मिलेंगी। चैनल का यूज़र नेम देख लीजिए ध्यान से, Dream11playing11Official, इसमें स्पेस नहीं देना है, ऑफिशियल में ओ कैपिटल रखना है, ठीक है। इसके अलावा अगर इसके थ्रू नहीं जा पा रहे तो फिर नीचे नीचे लिंक आपको यूट्यूब वीडियो पे मिल जाएगा, तो उस लिंक के थ्रू चले जाइए और इसको ज्वाइन कर लीजिए, यहीं पर आपको फाइनल अपडेट वगैरह मिलेगी। सो गाइज अब बात करते हैं Dream11 टीम की। तो ये मेरी Dream11 टीम है। विकेट कीपिंग सेक्शन में मैं जा रहा हूँ आंद्रे फ्लेचर के साथ। वॉल्टन भी काफ़ी अच्छे ऑप्शन है, चाहो तो टीम में पिक कर सकते हो। मैक्सिमम परसेंटेज आंद्रे फ्लेचर के साथ जा रहा है। फ्लेचर काफ़ी ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव तरीके से खेलते हैं, हालांकि लास्ट सीजन इतना अच्छा नहीं रहा था, बट एक्सपेक्ट करते हैं एक बड़ी पारी शायद ये SLZ के लिए खेल जाए। बॉशर के बारे में आपको बता चुका हूँ, तैंतीस के आसपास का एवरेज है, अगर खेलते तो Grand league में ट्राई कर सकते हो, बट मोस्ट प्रोबेबली आपको पिक करना है आंद्रे फ्लेचर को, जिनके पास एक्सपीरियंस ज़्यादा है। बैटिंग में बात करें तो Glen Phillips आपके लिए बहुत अच्छे ऑप्शन रहेंगे, लास्ट सीजन का काफ़ी अच्छा था जमाइका की तरफ से। रॉबमैन पॉवेल एक बड़ी नहीं खेल सकते हैं और बैटिंग में इतने कोई ऑप्शन है नहीं कि हम इनकी जगह किसी और को पिक करें, तो ये काफ़ी अच्छे ऑप्शन आपके लिए बन सकते हैं। बट स्ट्रॉन्ग टीम से ताल्लुक़ रखते हैं, तो मेरे हिसाब से थोड़ा बहुत स्कोर भी अच्छा कर लेंगे। नंबर तीन के आसपास एक्सपेक्टेड है बैटिंग करेंगे। नाजीबुल्ला ज़ादरान एक काफ़ी अच्छे हिटर हैं, अगर डिफरेंशियल जाना चाहते हो तो उनके साथ जा सकते हो। सत्ताईस के आसपास का बैटिंग एवरेज है और चौके छक्कों में बात करते हैं। आसिफ अली के साथ भी सेम टू सेम ऐसा ही है, बाईस के आसपास का बैटिंग एवरेज है, डेढ़ सौ का स्ट्राइक रेट से ये खेलते हैं। नंबर चार पाँच के आसपास एक्सपेक्टेड है बैटिंग करने, शायद आ जाए। नंबर पाँच इनका प्रोबेबली रहता है अदर जब ये खेलते हैं, तो ये आप ट्राई कर सकते हो। darren sammy पे मुझे हालांकि उतना भरोसा नहीं है, अभी फिलहाल के लिए मैंने टीम में पिक कर लिया है। टीम के कैप्टन है, शायद अगर एक दो ओवर बॉलिंग करें और थोड़ा बहुत बैटिंग में पंद्रह बीस रन बना दें तो अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं, तो इनको मैंने पिक कर लिया। और इसके अलावा किमाली मेलियोस काफ़ी अच्छे ऑप्शन है। अंडर नाइनटीन के लिए कुछ मैचेस में अच्छा परफॉर्मेंस इनका देखा गया है, कई हंड्रेड्स भी लगा रखे हैं, तो इनको आप ट्राई कर सकते हो। एक्सपीरियंस की काफ़ी कमी इनको रहेगी, ठीक है। यहाँ पर जमान ब्रैकबोर्ड के बारे में बता चुका हूँ, उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं रहा और बोनर वगैरह भी उतने कोई खास प्लेयर नहीं है। मार्क डेल की बात करें, लास्ट सीजन टी के आर से खेले थे, इनके बारे में अभी आपको बताया नहीं मैंने, बट जब ये खेलते थे तो कभी कभी नंबर पाँच पे बैटिंग करते थे, कभी टीम के लिए ओपन भी कर रखा है, ठीक है। कभी कभी एक्सपेरिमेंट करती हैं टीम्स, तो ये मार्क दयाल ऐसे ऑप्शन है जिनसे टीम एक्सपेरिमेंट कर सकती है। SLZ की टीम मार्क दयाल अगर खेलते हैं एज एन ओपनर खिला दिया, हालांकि वो हमें पता चल जाएगा, जैसे पता चलेगा हम आपको बता देंगे, लिस्ट आ जाती है। सबसे बड़ी बात यह है कि इन मैचेस में आपको ऑर्डर पता होता है, बैटिंग ऑर्डर क्या होने वाला है। इसके अलावा मार्क दयाल दो से तीन ओवर बॉलिंग भी कर सकते हैं, लास्ट सीजन भी बॉलिंग करी है और विकेट भी निकाल लेते हैं, तो अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं, क्रेडिट सेवर हैं आपके लिए अगर खेलते हैं तो। ऑलराउंडर सेक्शन में आते हैं तो रसल भैया यहाँ पर हैं आपके लिए मस्ट पिक, इनको तो छोड़ ही नहीं सकते, कैप्टन बनाना है सीधा। Mohammad Nabi, इनको भी आप नहीं छोड़ सकते, हालांकि इनकी टीम जो है वो कमज़ोर है, बट फिर भी अगर देखें तो ये एक ऐसे ऑलराउंडर हैं जो हमेशा परफॉर्म करेंगे ही। चार ओवर डाल के एक दो विकेट एक्सपेक्टेड है, एक आध विकेट तो निकाल ही लेंगे। बैटिंग भी बुरी नहीं करते, अच्छी बैटिंग ही करते हैं, तो अच्छे वाइस कैप्टन भी आपके लिए साबित हो सकते हैं। यहाँ पर कार्लिस ब्रेथवुड को मैंने टीम में पिक करा है, डेथ में बॉलिंग करने आ जाते हैं, अच्छे फास्ट बॉलर हैं। इसके बाद यहाँ पर Raheem Cornwall हैं जो बहुत अच्छे ऑप्शन आपके लिए होंगे। लास्ट सीजन के परफॉर्मेंसेज फिफ्टी परसेंट मैचेस में अच्छे थे, हिटिंग करते हैं, साथ ही साथ दो तीन ओवर शायद बॉलिंग भी कर सकते हैं। तो ये चार ऑप्शन काफ़ी अच्छे हो, हो जाते हैं। रोस्टन चेस को पिक नहीं कर रखा है, अगर खेलते हैं तो एज अ बैट्समैन इनको टीम ट्राई करेगी। अच्छे रिकॉर्ड है इनके, पांच मैच में अड़तीस का बैटिंग एवरेज बनता है, हालांकि बॉलिंग में पांच मैच में जीरो ही विकेट निकाले हैं। केविन हॉज का भी परफॉर्मेंस इतना कोई खास टीम के लिए है नहीं, रेमाल लेविस का भी इतना कोई परफॉर्मेंस अच्छा नहीं है। ये सब Grand league के लिए अच्छे रहेंगे आपके लिए, लेविस वगैरह। इसके बाद बात करते हैं बॉलिंग सेक्शन में, तो मैं लेना चाहता था Kesric willliams को, बट क्रेडिट बिल्कुल भी मेरे पास बचे नहीं है और कुछ बॉलिंग में मुझे कॉम्प्रोमाइज़ भी करना पड़ा है। लामिश चाने को तो मैं टीम में पिक पहले ही करना चाहता था, ओशन थॉमस को भी मुझे टीम में पिक करना था, बट Kesric willliams को भी करना था, और मुजीब उर रहमान भी हालांकि बहुत अच्छे ऑप्शन है, बट हम सोच नहीं सकते, क्रेडिट इनके काफ़ी ज़्यादा हाई है, नौ साढ़े नौ क्रेडिट है। तो अभी के लिए आप संदीप लामिश चाने और ओशन थॉमस को ही टीम में पिक करिएगा, बहुत अच्छे ऑप्शन है, जितने इनके क्रेडिट है उसके हिसाब से तो बहुत ज़्यादा बेटर है। इसके बाद ऑप्शन है आपके लिए थर्ड बॉलर का, तो थर्ड बॉलर में आप चाहो तो जहीर खान के साथ जा सकते हो, चार ओवर अपने पूरे डालेंगे, एक विकेट के आसपास निकाल लेते हैं, कोई खास परफॉर्मेंस तो नहीं है। मैं चाहूँ तो बाद में Scott Kuggeleijn की तरफ भी मूव कर सकता हूँ, वो मैं देखूंगा कितने बॉलर SLZ खिला रही है, उस हिसाब से फिर मैं वो सब देखने के बाद। और बैटिंग ऑर्डर क्या होता है, अगर कुगेलजन मुझे थोड़े से ऊपर बैटिंग में देखते हैं तो फिर मैं इनको ज़रूर पिक करूंगा, क्योंकि ये बैटिंग में एडवांटेज दे सकते हैं। कई बार इन्होंने टी ट्वेंटी फॉर्मेट में पंद्रह बीस रन पच्चीस रन भी लगा रखे हैं, तो अच्छे खासे हिटर भी हैं, तो अगर रन्स लगा देते हैं तो एक एक्स्ट्रा एडवांटेज हमारे पास हो जाता है। तो ये आप अपने हिसाब से चॉइस कर सकते हैं। हालांकि मैं आपको लास्टली सजेस्ट करूंगा, अभी तो बस मैंने टीम में इनको पिक कर लिया, चाहो तो इनको भी पिक कर सकते हो, कोई ऐसा इशू नहीं है। और मकॉय भी अच्छे ऑप्शन है, बीस विकेट है सत्रह मैचेस में, लास्ट सीजन का काफ़ी अच्छा था, तो इनको भी पिक कर सकते हो। ये सब हम प्लेइंग प्लेइंग कंडीशंस वगैरह देखने के बाद आपको बताएंगे कि पिच किसको फेवर करेगी, और साथ ही साथ यहाँ पर बैटिंग ऑर्डर क्या है वो भी काफ़ी देखना पड़ेगा, तब जाके हम ये थर्ड बॉलर चूज़ करेंगे। अभी के लिए ज़हीर खान को हम पिक कर लेते हैं। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी बात करें तो कैप्टनसी तो नो डाउट Andre Russell सबसे बेस्ट ऑप्शन है। पूरे चार ओवर डालेंगे, बैटिंग में भी प्रमोट होंगे। बारह तेरह ओवर के बाद अगर विकेट गिरती है चौदह ओवर के बाद तो Andre Russell ही बैटिंग करने आएंगे। और आपको पता है अगर इनको दो ओवर भी खेलने मिल गए तो आराम से पच्चीस तीस रन तो मिनिमम लगा ही देंगे, ठीक है, दो ओवर में भी, ठीक है। तो बहुत ही तगड़े प्लेयर हैं और कहीं इन्होंने पाँच ओवर बैटिंग कर ली तो पचास साठ तो आप इनका लिख के रख लो, आराम से बना देंगे, ठीक है। तो ये हो गई कैप्टनसी की बात। वाइस कैप्टनसी Mohammad Nabi के साथ जा रहा हूँ, हालांकि इनकी टीम उतनी मजबूत नहीं दिख रही है। कॉर्नावेल आपके लिए Grand league के लिए काफ़ी अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं, लास्ट सीजन अच्छा खेले हैं, फिफ्टी परसेंट मैचेस में बहुत अच्छे परफॉर्मेंसेज इनके दिखे हैं और टीम के लिए ओपन करते हैं, तो इसलिए Grand league में ट्राई करना बनता है। हेड टू हेड में तो ये दो ही ऑप्शन सबसे बेस्ट मुझे लग रहे हैं, कैप्टनसी रसल और वाइस कैप्टनसी Mohammad Nabi. और इसके अलावा बॉलर्स में अगर आपको ट्राई करना है तो जमाइका के बॉलर्स हैं ओशन थॉमस, बंचेस में विकेट निकालते हैं, आपको बता चुका हूँ, या तो विकेटलेस या तो हिट, ये इनका फंडा है। तो Grand league में आप चाहो तो इनको कैप्टन भी रख सकते हो। हेड टू हेड में हालांकि वाइस कैप्टन मत रखिएगा, हेड टू हेड में मेरे हिसाब से ऑलराउंडर्स के साथ ही आइए। Grand league के लिए आपको सिर्फ बता रहा हूँ जो हमने स्टैट्स देखे उसका फ़ायदा अगर आपको लेना है तो इनको कैप्टन बना दो। साथ साथ संदीप लामिछाने भी लगभग एक दो विकेट कंफर्म ही निकालेंगे, स्पिनर्स को भी काफ़ी हेल्प मिली है पिछले दो मैचेस में हमने देखा है, तो इनको आप ज़रूर ट्राई करना Grand league में as a captain vice captain इनको भी, ठीक है। ज़हीर खान के रिकॉर्ड्स और ऑर्डिनरी हैं तो इनको सिर्फ टीम में आप पिक कर सकते हो, चाहो तो इनकी जगह पे स्कॉट को भी ले सकते हो, वो बैटिंग ऑर्डर के हम हिसाब से देखेंगे। तो ये Final team हमारी हो गई है। लास्ट अपडेट आपको हमारे telegram Channel पे मिलेगा। वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए। अगर आप यूट्यूब पे हमें देख रहे हैं, आपको कोई सुझाव है तो हमें कॉमेंट में बता दीजिए, नीचे कॉमेंट कर सकते हैं। वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, बहुत मेहनत लगती है और आपके लाइक्स ज़्यादा होते हैं तो फिर हम नेक्स्ट वीडियो भी उतनी ही मेहनत से बनाते हैं। और साथ ही साथ अगर आप चैनल पर नए हैं तो नीचे रेड कलर का बटन है, उसको सब्सक्राइब कर लीजिए और Dream11 की वीडियो CPL की और इसके अलावा IPL के भी जो वीडियोज आएंगे वो आपको यहीं पर मिल जाएंगे। सो इस फिलहाल कितना ही। Okay guys, bye, best of luck.